नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। हाल ही में केंद्र सरकार ने एक डिसीजन लिया कि वो kashmir के नेताओं से दोबारा बातचीत करेगी। इसी सिलसिले में कल जो बातचीत हुई उसके बारे में बात करने के लिए हमारे साथ हैं Communist Party of India Marxist के वरिष्ठ नेता yousuf tarigami जी।
जहाँ तक प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो मौका दिया पॉलिटिकल लीडर्स जम्मू kashmir को बुलाकर बातचीत करने का एक मौका दिया, उस बारे में सभी लोगों में और लीडरों में एक उम्मीद थी कि पहली बार कई सालों के बाद हमारी बात को सुना जाएगा। मैंने अपने इंटरवेंशन में प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया से एक तो शुक्रिया तो अदा किया कि बहुत देर के बाद जम्मू kashmir के नेता याद आए, जम्मू kashmir के लोग याद आए, इस बात का शुक्रिया। लेकिन बहुत बेहतर होता अगर 4 अगस्त, 3 अगस्त, 5 अगस्त से पहले 2019 भी हमें बुलाया होता। वो जो आपने फ़ैसले लिए, बड़े फ़ैसले जम्मू kashmir के बारे में, कॉन्स्टिट्यूशन को बदलने के फ़ैसले, कॉन्स्टिट्यूशन में जो दर्ज है राइट्स जम्मू kashmir के आवाम के लिए, उनको बदलने के लिए, अगर उस वक्त बुलाया होता हम भी शायद अपनी बात कहते और आपको भी इनपुट्स मिल जाते, वो ना होता जो हुआ।
तो क्या इसका मतलब है कि अब जैसे कुछ लोगों का सोचना है कि 370 को फिर वापस लाया जाएगा, क्या इस तरह के कोई आश्वासन है?
नहीं, मैं वही कहूँगा कि सबों ने बात की, मौका मिला बात करने का।
प्रॉपर्टी को लेके कोई आश्वासन?
पहले तो कल तक बहुत कुछ बुरा भला भी कहा जाता था लीडरों के बारे में, पॉलिटिकल लीडरशिप के बारे में, लेकिन मौका आज मिला बात रखने का, बात करने का। वो बात की सभी लीडरों ने, लेकिन मिला क्या?
जी, यही मैं जानना चाह रही हूँ।
और वही आप भी जानना चाहते हैं और वही हम भी जानना, उसी की खोज में हम भी लगे हैं। तो अभी तक हमें पता नहीं चला। होम मिनिस्टर साहब ने जवाब दिया उस बहस का और उन्होंने कहा कि डीलिमिटेशन कमीशन है, उसमें आप ताउन कर लीजिए ताकि जल्दी काम हो जाए और उसके बाद चुनाव हों।
जी, पर चुनाव तो होने ही थे, तो ये चुनाव के बाद किस तरह की असेंबली बनेगी, चीफ मिनिस्टर के क्या पावर हैं?
मैं वही पूरा कह रहा हूँ। और उसके बाद उन्होंने कहा कि आपका मंशा ये है कि स्टेटहुड रिस्टोर हो जाए। प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने पार्लियामेंट के अंदर, मैंने भी पार्लियामेंट में भी, पार्लियामेंट से बाहर भी विश्वास दिलाया है मुल्क को, जम्मू kashmir के लोगों को कि स्टेटहुड रेस्टोर होगा, लेकिन कब होगा? अप्रोप्रिएट टाइम पर होगा। ये कहा होम मिनिस्टर साहब ने। हमारा सवाल ये था कि जहाँ तक चुनाव का ताल्लुक़ है, हमने कब मना किया कि चुनाव नहीं होने चाहिए, और चुनाव होने के लिए मांग करने की क्या ज़रूरत है? वो तो एक ज़िम्मेदारी है सरकार की कि हर शहरी को हक दिया जाए वोट का, वोट के इस्तेमाल का, किसी भी इंस्टीट्यूशन को बनाने के लिए। हमें उस हक से महरूम रखा गया, दूर रखा गया, उसका जवाब हमें चाहिए। क्यों? एक दूसरा, आपने डीलिमिटेशन कमीशन को एक शर्त बना दिया, याद दिलाया हमने प्राइम मिनिस्टर साहब को भी, होम मिनिस्टर साहब को भी, कि जब डीलिमिटेशन के बारे में नोटिफिकेशन जारी हुआ उसमें न सिर्फ जम्मू kashmir का नाम था, आसाम का भी और भी कई रियासतों का नाम था। और अभी जो आसाम में चुनाव हो गए तो डीलिमिटेशन जो प्रोसेस है वो कंप्लीट नहीं हुआ था, बल्कि शुरू भी नहीं हुआ था। तो जम्मू kashmir के बारे में ये शर्त क्यों रखते हैं चुनाव के लिए कि पहले डेमो ये हो जाए, डिलिमिटेशन प्रोसेस पूरा हो जाए, ये यही शर्त आसाम के लिए क्यों नहीं? हमने कहा ये दोहरा मेयार क्यों, ये डबल स्टैंडर्ड्स क्यों? और तीसरा हमने कहा स्टेट के बारे में सबों ने कहा ये अप्रोप्रिएट टाइम क्या होता है? अगर आपने ये सब कुछ करना है तो अभी इतना टाइम हुआ तो आप रेस्टोर क्यों नहीं करते अगर आपने वादा किया है? ये किसने आपको रोका और अप्रोप्रिएट टाइम क्या है? ये सारे सवालात आए लेकिन जवाब मिला नहीं। बहरहाल हम इतना कहेंगे, मौका मिला बात रखने का, लेकिन कुछ ठोस मिला नहीं, कोई एश्योरेंस मिली नहीं जिसको लेकर हम आवाम के सामने पेश कर लेंगे। लेकिन बहरहाल जद्दोजहद जारी रहेगी। CPIM बाकी जितने भी संगठन है एक साथ मिलकर जम्मू kashmir के आवाम के कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की बहाली के लिए, डेमोक्रेटिक राइट्स के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, in defence of our rights लड़ाई, जद्दोजहद, एक साथ मिलकर एहतजाज, आवाज़ उठाना, ये हमारा कॉन्स्टिट्यूशनल अधिकार है, इसका इस्तेमाल होगा और आवाज़ उठाते रहेंगे।